Hello guys, home electronics की और एक न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो यार आज की वीडियो थोड़ी सी अलग होने वाली है। आज अपने पास ये satellite speaker आया है, हालत एकदम ख़त्म हो रखी है, ये जंग लग गया है पूरा। और ये seapiano का है, बहुत पुराना कंपनी है। तो इसकी हालत मुझे सुधारनी है, मतलब ठीक करनी है। तो सबसे पहले तो ये मकड़ी का जाला हो रखा है स्पीकर के अंदर में, वैसे एक में स्पीकर नहीं है। तो सबसे पहले तो मैं ये धूल हटा लेता हूँ, उसके बाद डिटर डिटर्जेंट से बढ़िया से वॉश करेंगे। तो यार एक को मैंने साफ़ कर लिया है और ये दूसरा है, तो इसमें एक स्पीकर लगा हुआ है। तो मैं जो है पहले ये स्पीकर निकाल लेता हूँ, और दूसरे वाले में स्पीकर नहीं है तो वहाँ पे हमें स्पीकर लगाना पड़ेगा। तो ये तार निकल गया है, तो इसकी जाली को निकालना पड़ता है हमें। ये देख सकते हो ये ये टूट चुका है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं। ये देखो एकदम मकड़ी का जाला बन रखा है भाई साहब। तो इसको पूरा चकाचक करना पड़ेगा, स्पीकर को भी साफ करना पड़ेगा ठीक से, बहुत गंदा हो रखा है। तो मैं पहले इनको निकाल लेता हूँ। दो स्क्रू निकल चुका है, अभी इसको भी निकालना पड़ेगा। अब ये स्क्रू जो है वो छोटे छोटे है, इसीलिए मैं ये होममेड स्क्रू ड्राइवर यूज़ कर रहा हूँ। और गाइस ये जो होम थिएटर है seapiano, ये जब मैं सेवेंथ या एट्थ क्लास में था उस टाइम ये बहुत ज़्यादा चलता था मार्केट में। उस टाइम यही वाला जो होम थिएटर है यही मिलता था, और इंटेक्स का एक आता था जिसका मॉडल मैं भूल चुका हूँ। तो ये उस टाइम को बहुत बढ़िया चलता था और इसकी साउंड क्वालिटी भी मतलब अच्छा साउंड क्वालिटी था। और गाइस ये एक इकलौता होम थिएटर है या फिर हो सकता है कि मैं गलत भी हो सकता हूँ, ये जो कि भाई साहब सिंगल सप्लाई पे चलता था। मतलब कि इसमें सिर्फ बारह जीरो का ट्रांसफार्मर लगा हुआ करता था, जिसमें जिसको कि दो डायोड दे कर के माइनस और प्लस बनाया गया था। तो अब इसको बैटरी से भी डायरेक्ट चला सकते थे उस टाइम में। सो गाइस मैंने इन दोनों को साफ कर लिया है, मतलब साफ कर लिया है, एकदम चमकीला चमकीला हो गया है। और अभी इनको और चमकाने के लिए मैं इनके ऊपर ऑयल से पॉलिश करने वाला हूँ, जिससे कि ये और ज़्यादा चमकने लग जाए। और फिर इनको सुखाने के लिए धूप में रख दूँगा। इसे अच्छे से तेल मारना पड़ेगा सही से, तो इससे होंगे क्या कि इससे और ज़्यादा चमकने लगेगा और क्या होगा। सो गाइस मैं अभी इनको पॉलिश करने के बाद सुखाने देता हूँ धूप में, तो फिर मिलते हैं आगे। सो गाइस ये आप देख सकते हो कैसे ये चमक रही है हमारी जो बॉडी था। अभी इसमें स्पीकर लगाना पड़ेगा, इसमें स्पीकर नहीं था। तो मेरे पास एक सेम स्पीकर पड़ा है घर में, ऐसा ही बिल्कुल same to same xerox copy. ये देखो ये भी सेम है, ये पंद्रह वाट का है एट ओम्स में। तो इसको मैं इस कैबिनेट में लगाऊंगा यहाँ पे। तो चलिए मैं लगा लेता हूँ पहले। तो अभी मैं इसको भी लगा लेता हूँ। और गाइस मैं सब कुछ फिट करके आपको उसके बाद दिखाता हूँ कि दोनों satellite speaker कैसे दिख रहे हैं। और आपको थोड़ा सा मैं इन दोनों का साउंड भी सुना दूंगा। तो बस आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Bye bye.